संप्रीति नाइन युद्धाभ्यास भारत और किस देश के मध्य में हुआ है? तो चलिए बहुत ही इजी शॉर्ट ट्रिक से मैं इसे आपको समझा देता हूं। देखिए संप्रीति का मतलब होता है समान प्रीति का होना। अब देखिए भारत और दूसरा बांग्लादेश, ये जो दोनों देश हैं इनका जो राष्ट्रगान है वो एक ही व्यक्ति ने लिखा है और उनका नाम है रविंद्रनाथ टैगोर। अब देखिए रविंद्रनाथ टैगोर में भारत और बांग्लादेश दोनों ही देशों की समान प्रीति है, मतलब दोनों ही देश समान रूप से रेस्पेक्ट करते हैं किस व्यक्ति की, रविंद्रनाथ टैगोर की। अब क्योंकि दोनों ही देशों की एक व्यक्ति में संप्रीति है तो ये जो संप्रीति युद्धाभ्यास है वो भारत और बांग्लादेश के मध्य में आयोजित किया जाता है। अब देखिए जब भी आपको ये स्टोरी याद आएगी इस क्वेश्चन को आप आसानी से हल कर लोगे। तो याद रखिएगा संप्रीति नाइन युद्धाभ्यास जो है भारत और बांग्लादेश के मध्य में आयोजित किया गया था। तो यहां पर हमारा आंसर हो गया आंसर ए। देखिए फ्रेंड्स संप्रीति युद्धाभ्यास का नौवां संस्करण फरवरी 2020 में भारत के मेघालय राज्य में आयोजित किया गया था। तो इसे भी याद रखिएगा, भारत और बांग्लादेश के मध्य संप्रीति युद्धाभ्यास जो कि नौवां संस्करण था भारत के किस राज्य में आयोजित किया गया है, तो मेघालय राज्य में। देखा आपने, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, आप केवल स्टोरी याद रख लेंगे तो इस क्वेश्चन को आप कभी नहीं भूलेंगे। क्लियर? अगला क्वेश्चन देखिए, इंद्रधनुष युद्धाभ्यास भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच भारत के किस राज्य में आयोजित किया गया था? देखिए फ्रेंड्स इंद्रधनुष जो होता है उसमें वेरियस कलर रहते हैं। अब देखिए ये जो वेरियस कलर रहते हैं वो यूनाइटेड रहते हैं। तो यहां से हम आंसर मिल गया, इंद्रधनुष युद्धाभ्यास भारत और यूनाइटेड किंगडम के मध्य में आयोजित किया गया था। तो सबसे पहले तो इसे ही याद रखिएगा। देखिए इंद्रधनुष युद्धाभ्यास भारत और यूनाइटेड किंगडम के मध्य में उत्तर प्रदेश राज्य में आयोजित किया गया था। यह जो युद्धाभ्यास था उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में जो हिंडन एयरफोर्स स्टेशन है वहां पर दोनों देशों की वायुसेना के मध्य में आयोजित किया गया था। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर डी, इंद्रधनुष युद्धाभ्यास जो कि भारत और यूनाइटेड किंगडम के मध्य में आयोजित किया गया था, भारत के उत्तर प्रदेश में आयोजित किया गया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। मरीन गार्डियंस युद्धाभ्यास जनवरी 2020 में किन दो देशों के मध्य में आयोजित किया गया? तो देखिए मरीन गार्डियन युद्धाभ्यास जो है जनवरी 2020 में चीन और पाकिस्तान के मध्य में आयोजित किया गया और यह जो युद्धाभ्यास है यह कराची के बंदरगाह पर आयोजित किया गया था। कराची का बंदरगाह जो है वो अरब सागर का क्षेत्र है। तो अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि मरीन गार्डियन युद्धाभ्यास चीन और पाकिस्तान के मध्य में किस क्षेत्र में किया गया, तो अरब सागर में किया गया। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर सी, चीन और पाकिस्तान के मध्य में जनवरी 2020 में आयोजित किया गया था मरीन गार्डियन युद्धाभ्यास। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बिम्स्टेक डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सरसाइज 2020 का आयोजन भारत के किस राज्य में किया गया? अब देखिए ये जो मिलिट्री एक्सरसाइज है इसमें बिम्स्टेक जो संगठन है उसके सभी देशों ने पार्टिसिपेट किया था। अब क्वेश्चन पूछा गया है कि ये भारत के किस राज्य में आयोजित किया गया था। तो देखिए इसकी शॉर्ट ट्रिक के लिए यहां पर हमें टेक शब्द को पकड़ना है। देखिए टेक शब्द को आपने बहुत बार सुना होगा, मुख्य रूप से जब प्लेन टेक ऑफ करता है तो इस शब्द का उपयोग किया जाता है। अब देखिए टेक शब्द से हम इसकी शॉर्ट ट्रिक तक पहुंचेंगे। देखिए प्लेन के टेक ऑफ करने का मतलब होता है उड़ान भरना, मतलब उड़ना।
अब देखिए, जिस भी राज्य में ये एक्सरसाइज आयोजित की गई है उस राज्य के नाम में भी उड़ान शब्द होना जरूरी है। तो देखिए, बिम्स्टेक डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सरसाइज 2020 का आयोजन किया गया था ओडिशा में। आप यहां पर देख सकते हैं ओडी शब्द आ रहा है जो कि उड़ने को इंडिकेट कर रहा है। तो यहां पर हमारा आंसर है answer B, BIMSTEC disaster management exercise 2020 का आयोजन भारत के ओडिशा राज्य में किया गया था। क्लियर? देखिए, अगर हम बिम्स्टेक की बात करें तो ये बंगाल की खाड़ी के समीप स्थित जितने भी देश हैं उनका सहयोगी संगठन है, जिसकी स्थापना 1997 में की गई थी। तो इसे भी याद रख लीजिएगा, बिम्स्टेक की स्थापना 1997 में की गई थी और बिम्स्टेक डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सरसाइज 2020 का आयोजन भारत के ओडिशा राज्य में किया गया था। पासेक्स युद्धाभ्यास भारत और अमेरिका के मध्य कहां पर आयोजित किया गया था? तो सबसे पहले तो ये याद रखिए कि पासेक्स युद्धाभ्यास जो है वो भारत और अमेरिका के मध्य में आयोजित किया जाता है। देखिए, यह जो मिलिट्री एक्सरसाइज है यह भारत के निकट बंगाल की खाड़ी में आयोजित की गई थी। देखिए, अमेरिका और भारतीय नौसेना के मध्य सहयोग को बेहतर बनाने के उद्देश्य से अंडमान निकोबार के निकट बंगाल की खाड़ी में पासेक्स युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया था। और ये किन दो देशों के मध्य में आयोजित किया जाता है? तो भारत और अमेरिका। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजय वॉरियर्स युद्धाभ्यास 2020 जो भारत और यूनाइटेड किंगडम के मध्य में आयोजित हुआ था, कौन सा संस्करण था? तो देखिए, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद रखिएगा। अब देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन तो यही है कि अजय वॉरियर्स युद्धाभ्यास किन दो देशों के मध्य में आयोजित किया गया था। अब देखिए, इसे याद करने के लिए एक शॉर्ट ट्रिक मैं आपको बता देता हूं। अब यहां पे हमें जो वर्ड पकड़ना है वो है अजय। देखिए, अजय वो होता है जो कि कभी ना हारा हो, और देखिए जो व्यक्ति कभी भी ना हारा हो वही किंग बनेगा। तो अजय वॉरियर्स युद्धाभ्यास जो है भारत और यूनाइटेड किंगडम के मध्य में आयोजित किया जाता है। देखिए, 2020 में यह युद्धाभ्यास यूनाइटेड किंगडम के सेलिसबरी मैदान में आयोजित किया गया था, जो कि पांचवा संस्करण था। तो यहां पर हमारा आंसर हो जाएगा आंसर बी। इंद्र नेवी अभ्यास सितंबर 2020 में किन दो देशों के मध्य में आयोजित किया गया? तो देखिए, इंद्र नेवी जो है वो लास्ट मंथ सितंबर 2020 में आयोजित की गई थी और यह आयोजित किया गया था भारत और रूस के मध्य में। ओके, देखिए, भारत और रूस के मध्य में आयोजित होने वाला इंद्र नेवी का यह ग्यारहवां संस्करण था, जिसका आयोजन भारत के निकट बंगाल की खाड़ी में किया गया था। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर सी, इंद्र नेवी अभ्यास सितंबर 2020 में भारत और रूस के मध्य में आयोजित किया गया और इसे भी याद रखिएगा कि यह बंगाल की खाड़ी में आयोजित किया गया था। मालाबार युद्धाभ्यास में भारत के अतिरिक्त किन दो देशों को शामिल किया जाता है? तो देखिए, मालाबार युद्धाभ्यास जो है वो भारत, यूएसए और जापान की जो नौसेना है उनके मध्य में संयुक्त रूप से आयोजित किया जाता है। देखिए, आखिरी बार ये सितंबर 2019 में प्रशांत महासागर में आयोजित किया गया था, जो कि तेईसवां संस्करण था। इसका जो चौबीसवां संस्करण है वो 2020 के अंत में आयोजित किया जाएगा और इसमें इस साल ऑस्ट्रेलिया को शामिल करने पर भी विचार किया जा रहा है। तो अगर ऑस्ट्रेलिया इसमें शामिल होता है तो 2020 में मालाबार युद्धाभ्यास में भारत, यूएसए, जापान के अलावा ऑस्ट्रेलिया भी शामिल रहेगा। तो अभी हमारा यहाँ पर आंसर है आंसर ए, मालाबार युद्धाभ्यास में भारत के अलावा यूएसए और जापान की नौसेना को शामिल किया जाता है।
सहयोग काइजिन युद्ध अभ्यास जनवरी 2020 में भारत और किस देश के बीच आयोजित हुआ? तो देखिए हम काइजिन वर्ड से इसके आंसर तक पहुंचेंगे। देखिए काइजिन जो वर्ड है वो या तो चीनी वर्ड है या फिर जापानी वर्ड है। क्लियर? अब देखिए चीन के साथ हमारा सहयोग हो नहीं सकता क्योंकि चीन के साथ हमारे विवाद चलते रहते हैं। तो दूसरा जो देश है वो है जापान। तो देखिए सहयोग काइजिन जो युद्धाभ्यास है वो भारत और जापान की नौसेना के मध्य में आयोजित किया जाता है। 2020 में सहयोग काइजिन युद्धाभ्यास का सोलहवां संस्करण चेन्नई बंदरगाह पर आयोजित किया गया था। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर बी, सहयोग काइजिन युद्ध अभ्यास भारत के अलावा अन्य किस देश के मध्य में हुआ है? तो जापान के मध्य में। देखिए शॉर्ट ट्रिक की जो स्टोरी है उसे याद रखिएगा, तो जब भी आप क्वेश्चन देखेंगे तो आपको आसानी से वो शॉर्ट ट्रिक याद आ जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दिसंबर 2019 में आयोजित मित्र शक्ति युद्धाभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच भारत के किस शहर में आयोजित किया गया? तो देखिए सबसे पहले तो आपको ये याद रखना पड़ेगा कि मित्र शक्ति युद्धाभ्यास जो है किन दो देशों के मध्य में आयोजित किया जाता है। तो देखिए मैं आपको एक स्टोरी बताता हूं, उस स्टोरी को आप याद रखिएगा तो ये क्वेश्चन आप कभी भी गलत नहीं करोगे। देखिए रामायण के बारे में आप सभी जानते हैं, जब राम को लंका पर विजय प्राप्त करनी थी तो उन्होंने विभीषण को अपना मित्र बना लिया। तो देखिए जब राम जी ने विभीषण को अपना मित्र बनाया तो राम जी की शक्ति बढ़ गई। अब मित्र के मिलने से जब राम जी की शक्ति बढ़ गई तो राम जी ने लंका पर विजय प्राप्त की और रावण को हरा दिया। तो यहां से आपको याद हो जाएगा कि मित्र शक्ति, मित्र के मिलने से शक्ति मिली तो राम जी ने श्रीलंका या लंका पर विजय प्राप्त की। तो अब आप ये क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं करोगे। मित्र शक्ति जो युद्धाभ्यास है भारत और श्रीलंका के मध्य में आयोजित किया जाता है। देखिए दिसंबर 2019 में मित्र शक्ति युद्धाभ्यास भारत के पुणे में आयोजित किया गया था। तो यहां पर हमारा आंसर सही हो जाएगा आंसर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय वायुसेना का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास कौन सा है? तो देखिए बहुत ही अच्छी शॉर्ट ट्रिक मैं आपको यहां बता देता हूं। देखिए वायुसेना के जो वायुयान उड़ाए जाते हैं वो हवा में उड़ाए जाते हैं। हवा का इंग्लिश होता है विंड। अब देखिए वायुसेना का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास में भी विंड वर्ड आपको देखने को मिलेगा क्योंकि हवा में ही वायुसेना को अपने एयरक्राफ्ट उड़ाने पड़ेंगे। तो ऑप्शन में देखिए ऑप्शन बी विंग्ड रेडर, भारतीय वायुसेना का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास है विंग्ड रेडर। तो यहां आंसर हो जाएगा आंसर बी। देखिए भारतीय वायुसेना द्वारा विंग्ड रेडर जो युद्धाभ्यास किया गया था यह उत्तर पूर्वी सीमा क्षेत्र में किया गया था। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, नसीम अल बहर संयुक्त नौसैनिक अभ्यास भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया गया? तो देखिए यहां पर आपको केवल बहर शब्द को पकड़ना है, इस शब्द से आप इसके आंसर तक पहुंच जाएंगे। देखिए जो बहरे रहते हैं वो किसी और की तो सुन नहीं सकते, तो वो केवल अपने मन की सुनते हैं। क्लियर? अब देखिए जिस भी देश के साथ भारत का ये नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया गया है उसके नाम में भी मन शब्द आएगा। ऑप्शन ए ओमान, ओमान में यहां पर आपको मन वर्ड देखने को मिल रहा है। क्लियर? तो नसीम अल बहर संयुक्त नौसैनिक अभ्यास जो है वो भारत और ओमान के मध्य में आयोजित किया गया था। देखिए इसका आयोजन गोवा के मोरमुगाओ तट पर किया गया था और इसका ये बारहवां संस्करण था। तो यहाँ पर हमारा आंसर है आंसर ए, नसीम अल बहर संयुक्त नौसैनिक अभ्यास भारत और ओमान के मध्य में आयोजित किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य किरण युद्धाभ्यास भारत और अन्य किस देश के मध्य आयोजित किया जाता है? तो सूर्य किरण युद्धाभ्यास जो है भारत और नेपाल के मध्य में आयोजित किया जाता है। देखिए आखिरी बार दिसंबर 2019 में नेपाल में सूर्य किरण युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया था, जो कि इसका चौदहवां संस्करण था। क्लियर? तो सूर्य किरण युद्धाभ्यास भारत और नेपाल के मध्य में आयोजित किया जाता है। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर सी। सेरेक्स 2020 सैन्य अभ्यास भारतीय तटरक्षकों द्वारा किस राज्य में आयोजित किया गया? तो देखिए सेरेक्स का मतलब होता है सर्च एंड रेस्क्यू एक्सरसाइज। इसका आयोजन भारतीय तटरक्षक बलों द्वारा हर दो साल में एक बार किया जाता है। देखिए 2020 में यह सैन्य अभ्यास भारत के गोवा राज्य के तट पर आयोजित किया गया था। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर डी। सेरेक्स 2020 सैन्य अभ्यास जो कि भारतीय तटरक्षक बलों द्वारा आयोजित किया गया था, भारत के गोवा राज्य में आयोजित किया गया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। मिलन नौसेना अभ्यास मार्च 2020 में किस शहर में आयोजित किया जाना था? तो देखिए मार्च 2020 में मिलन नौसेना अभ्यास 41 देशों की नौसेना के मध्य में भारत के आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित विशाखापट्टनम बंदरगाह पर आयोजित किया जाना था। लेकिन देखिए कोरोना महामारी के कारण अधिकतर देशों में विश्व में मार्च में लॉकडाउन की स्थिति थी, इसीलिए इसका आयोजन नहीं किया गया। क्लियर? तो मिलन नौसेना अभ्यास मार्च 2020 में आयोजित किया जाना था भारत के विशाखापट्टनम बंदरगाह पर। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर बी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। शिन्यू मैत्री 2019 युद्धाभ्यास किस राज्य में आयोजित हुआ? तो देखिए सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि शिन्यू मैत्री युद्धाभ्यास जो है वो भारत और किस अन्य देश के मध्य में आयोजित किया जाता है। तो देखिए फिर वही कॉन्सेप्ट, अब ये जो शिन्यू वर्ड है या तो आपको चाइना का देखने को मिलेगा या फिर जापान का। अब आगे एक और वर्ड है मैत्री। अब देखिए चाइना से तो हमारे बहुत ज्यादा विवाद है, तो मैत्री की कोई संभावना देखने को नहीं मिल रही। तो दूसरा देश कौन है? जापान। तो शिन्यू मैत्री जो युद्धाभ्यास है वो भारत और जापान के मध्य में आयोजित किया जाता है। देखिए 2019 में जापान व भारत की वायुसेना के मध्य में अर्जन सिंह वायुसेना स्टेशन जो कि पश्चिम बंगाल में है, यहां पर शिन्यू मैत्री 2019 युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया था। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर सी। शिन्यू मैत्री 2019 युद्धाभ्यास जो कि भारत और जापान की वायुसेना के मध्य में आयोजित किया गया था, भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में आयोजित किया गया था। ऑसिडेक्स युद्धाभ्यास 2019 भारत और किस देश के मध्य आयोजित हुआ? तो देखिए युद्धाभ्यास के नाम से ही आपको इसके देश का नाम पता चल जाएगा। देखिए युद्धाभ्यास जो है ऑसिडेक्स, इसके नाम के पहले तीन वर्ड है ऑसी। क्लियर? अब देखिए इसके वर्ड से ऑस्ट्रेलिया वर्ड का नाम देखने को मिल रहा है। तो ऑसिडेक्स युद्धाभ्यास 2019 भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य में आयोजित किया गया था और इसका आयोजन 2019 में भारत के विशाखापट्टनम बंदरगाह पर किया गया। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर ए। ऑसिडेक्स युद्धाभ्यास 2019 भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य भारत के विशाखापट्टनम बंदरगाह पर आयोजित किया गया था।
अगला क्वेश्चन देखिए, वरुण, गरुड़ और शक्ति युद्धाभ्यास भारत और किस अन्य देश के मध्य में आयोजित किए जाते हैं? तो देखिए ये तीनों अलग-अलग युद्धाभ्यास भारत के अलावा एक कॉमन देश के साथ आयोजित होते हैं। अब यहां पर आप एक छोटी सी लाइन को याद कर लीजिए तो ये क्वेश्चन आप कभी भी गलत नहीं करोगे। वरुण और गरुड़ की शक्ति फ्रांस में है, तो आपको तीनों याद हो जाएंगे कि वरुण, गरुड़ और शक्ति ये तीनों जो युद्धाभ्यास है ये किसके साथ होते हैं? फ्रांस के साथ। इस लाइन को याद कर लीजिए, वरुण और गरुड़ की शक्ति फ्रांस में है। तो भारत और फ्रांस के मध्य में आयोजित किए जाते हैं वरुण, गरुड़ और शक्ति। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर डी। अब देखिए यहां पर ये जो लाइन आपने याद की है इसे क्लियरली याद रखिएगा, क्योंकि तीनों जो युद्धाभ्यास है इनके बीच में एक सपोर्टिंग वर्ड देखने को मिल रहा है। अगर इस सपोर्टिंग वर्ड को हम हटा देंगे तब ये जो युद्धाभ्यास है वो बदल जाएंगे। उसे हम अगले क्वेश्चन में समझेंगे। अभी तो आप इस लाइन को याद कर लीजिए कि वरुण और गरुड़ की शक्ति फ्रांस में है। तो वरुण, गरुड़ और शक्ति ये तीनों युद्धाभ्यास जो है भारत और फ्रांस के मध्य में आयोजित किए जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, गरुड़ शक्ति और समुद्र शक्ति भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया जाता है? तो देखिए पिछले क्वेश्चन में जो कंफ्यूजन था वो इस क्वेश्चन में हमारा दूर हो जाएगा। देखिए जब गरुड़ और शक्ति वर्ड अलग अलग पूछे जाएं तब हमारा आंसर आता है फ्रांस, लेकिन यहां पर अब ये दोनों वर्ड ज्वाइंट है। तो गरुड़ शक्ति और समुद्र शक्ति ये दोनों युद्धाभ्यास भारत और इंडोनेशिया के मध्य में आयोजित किए जाते हैं। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर ए। आई होप आपको पिछले क्वेश्चन का भी जो कंफ्यूजन था यहां पर क्लियर हो गया होगा। तो यहां पर आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, मैत्री युद्धाभ्यास भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया गया? तो देखिए बहुत ही सिंपल शॉर्ट ट्रिक मैं आपको यहां पर बताऊंगा। मैं आपको केवल शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है। देखिए मैत्री क्या होती है? फ्रेंडशिप। अब जो हमारे फ्रेंड रहते हैं, जो हमारे मित्र रहते हैं, उनके साथ अगर हमें वेकेशन पे जाना है तो हम किस देश में जाना चाहेंगे? यहाँ पर हमारे पास चार ऑप्शन दिए हैं, इन्हें अच्छी तरीके से देख लीजिए और आपको पता चल जाएगा कि आप अपने मित्रों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ किस देश में वेकेशन के लिए जाना चाहेंगे। तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, हैंड इन हैंड युद्धाभ्यास 2019 का आयोजन भारत और किस देश के मध्य में किया गया? तो देखिए एक छोटी सी मैं आपको यहाँ पर स्टोरी सुनाता हूँ, उसे ध्यान से सुनिएगा तो ये क्वेश्चन आप कभी भी गलत नहीं करोगे। देखिए भारत और चीन जो है वो सीमा पर बहुत ज़्यादा फाइट करते रहते हैं और इनके बीच बहुत ज़्यादा विवाद होता रहता है। तो 1993 में भारत और चीन की सेना के मध्य में समझौता हुआ कि दोनों सेनाएं सीमा पर गश्त के दौरान हथियार का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब जब हथियार का इस्तेमाल नहीं करेंगे मतलब कैसे लड़ेंगे? हैंड इन हैंड। तो जब दोनों सेनाएं हैंड इन हैंड ही लड़ाई करती है तो इनके बीच में जो युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया उसका नाम भी इन्होंने क्या रख दिया? हैंड इन हैंड। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर चीन।
भारत और किस देश के मध्य में हैंड इन हैंड युद्धाभ्यास 2019 का आयोजन किया गया? तो भारत और चीन के मध्य में। तो आंसर हो जाएगा आंसर ए। देखिए 2019 में हैंड इन हैंड जो युद्धाभ्यास था भारत और चीन के मध्य में मेघालय के उमरोई में आयोजित किया गया था। तो इसे भी याद रखिएगा, SSC CHSL में यह क्वेश्चन पूछा गया था कि हैंड इन हैंड युद्धाभ्यास 2019 का आयोजन भारत के किस राज्य में किया गया? तो मेघालय राज्य में। और किन दो देशों की सेना के मध्य? तो भारत और चीन की सेना के मध्य में। ओके, आई होप आपको ये स्टोरी समझ में आई होगी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिटमेक्स अभ्यास 2019 किन तीन देशों के मध्य आयोजित किया गया? तो देखिए यहां पर हम अभ्यास के नाम से ही इसके तीनों देशों के नाम तक पहुंचेंगे। देखिए सिटमेक्स के जो शुरू के तीन वर्ड है वो है एस, आई और टी। तो देखिए एस से सिंगापुर, आई से इंडिया और टी से थाईलैंड। तो सिटमेक्स अभ्यास 2019 का आयोजन सिंगापुर, इंडिया और थाईलैंड के मध्य में 2019 में भारत के पोर्ट ब्लेयर पर किया गया था। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर ए। सिटमेक्स अभ्यास 2019 किन तीन देशों के मध्य में आयोजित किया गया? तो सिंगापुर, इंडिया और थाईलैंड। अगला क्वेश्चन देखिए, धर्म गार्डियन युद्धाभ्यास भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया जाता है? तो देखिए धर्म गार्डियन युद्धाभ्यास जो है भारत और जापान के मध्य में आयोजित किया जाता है। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर बी। देखिए आखिरी बार ये जो युद्धाभ्यास था ये 2018 में आयोजित किया गया था। ओके, तो इसे याद रखिएगा, धर्म गार्डियन युद्धाभ्यास भारत और जापान के मध्य में आयोजित किया जाता है। अक्टूबर 2019 के मध्य किन देशों के बीच संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास नोमेडिक एलिफेंट का आयोजन किया गया था? तो देखिए फ्रेंड्स, यहां पर मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी बता देता हूं जिससे दोनों देश आपको यहां पर याद हो जाए। तो देखिए कभी भारत पर मंगोलों ने आक्रमण किया था, तो जब मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया तो वो एलिफेंट पर बैठकर भारत आए थे। क्लियर? तो यहां से आपको आंसर मिल जाएगा, जो नोमेडिक एलिफेंट युद्धाभ्यास है वो भारत और मंगोलिया के मध्य में आयोजित किया गया था। तो यहां पर हमारा आंसर हो जाएगा आंसर सी। देखिए अक्टूबर 2019 में नोमेडिक एलिफेंट युद्धाभ्यास का चौदहवें संस्करण का आयोजन किया गया था। तो इसे भी याद रखिएगा, नोमेडिक एलिफेंट जो है वो भारत और मंगोलिया के बीच में आयोजित किया जाने वाला संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास है। ओके, लास्ट क्वेश्चन देखिए, गरुड़ सिक्स युद्धाभ्यास 2019 किन दो देशों के मध्य आयोजित किया गया? तो देखिए पहले भी हमने इस पर डिस्कस किया था, वरुण और गरुड़ की शक्ति फ्रांस के पास है। क्लियर? तो गरुड़ सिक्स युद्धाभ्यास का आयोजन भारत और फ्रांस के मध्य में किया गया था। तो यहां पर हमारा आंसर है आंसर सी। ओके, तो देखा फ्रेंड्स आपने, बहुत ही सिंपल शॉर्ट ट्रिक थी और आई होप आपको शॉर्ट ट्रिक से सभी मिलिट्री एक्सरसाइज बहुत ही अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो इस वीडियो को एक बार फिर से देख लीजिएगा जिससे आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से याद हो जाएं। ओके, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।